हेलो दोस्तों दोस्तों मेरा चैनल Class Room DaDa सभी दोस्तों को तह दिल से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। जो आप लोग को फीडबैक बहुत अच्छा मिलता रहता है, आपका कमेंट बहुत अच्छा लगता है। तो आज जो टॉपिक में बात करने वाला हूं बहुत ही इम्पोर्टेंट एक टॉपिक है जो डेली लाइफ में, industry में, वर्कशॉप में, असेंबली सेक्शन में बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ता है। कुछ भी काम करिए इसका बिना वो काम अधूरा ही है। उसका नाम है Nut एंड बोल्ट। दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग सेक्शन में तीन प्रोसेस काम करता है, permanent joint, semi temporary joint और टेम्पोररी जॉइंट। ये जो Nut एंड बोल्ट है ये सेमी टेम्पोररी जॉइंट कैटेगरी में आता है। Nut एंड बोल्ट देखिएगा कैसे, ये आपको देखना, Nut जिसमें इंटरनल थ्रेड होता है that is Nut, जिसमें एक्सटर्नल थ्रेड होता है बोल्ट। अलग अलग साइज का हो सकता है, अलग अलग कंपनी का हो सकता है, मैट्रिक हो सकता है, बीएसपी हो सकता है, बीएसपी हो सकता है, स्क्वायर हो सकता है, कुछ भी। लेकिन जिसमें इंटरनल थ्रेड होता है वो Nut है, जिसमें एक्सटर्नल थ्रेड होता है वो बोल्ट है। एक लिए कोई भी कैटेगरी का, जैसा ये मैट्रिक थ्रेड है, इसका जो पीच है बहुत बारीक से होता है, ये इंचेस वाला थ्रेड है, इसको देख के कुछ पोर्शन देख के ही पहचान करना होता है ये ये कौन सा स्टैंडर्ड का है, ब्रिटिश स्टैंडर्ड है कि मैट्रिक स्टैंडर्ड है। जैसे हमने बताया इसका पीच का जो T P I, twelve T P I जो है वो अलग अलग है, इसलिए हम इसको बोल रहा हूँ इंचेस वाला थ्रेड। ये आपके सामने देखिए बहुत बारीक से दिख रहा है इसका थ्रेड, इसका नाम है एट एम एम का matric thread, matric thread, eight M M का मैट्रिक थ्रेड। ठीक है, आज जो टॉपिक है हमारा आपके सामने मैं रख रहा हूँ वो Nut बोल्ट नहीं है, एक ही टॉपिक है जिसका नाम है Nut, that is Nut, जिसके अंदर इंटरनल थ्रेड होता है that is nut. Internal thread होगा तो Nut. इसमें थर्टी डिग्री के चेम्परिंग होता है। नॉर्मली जो Nut होता है वो हेक्सागोनल होता है, one two three four five six hexagonal होता है। ये नाइन्टी नाइन परसेंट केस में आपको Nut मतलब हेक्सागोनल पार्ट्स दिखेगा। तो बाजार में industry के अंदर काफी types of Nut अवेलेबल है जो industry में जरूरत पड़ता है। एक Nut सभी जगह काम नहीं करता है, जैसा जैसे आपका एप्लीकेशन होता है, जैसा जैसा आपका वर्क होता है, उस हिसाब से Nut को भी चेंजेस करना बहुत जरूरी है। इसलिए आज का मेरा टॉपिक है types of nut. Types of nut सबसे ज्यादा जो यूज होता है उसका नाम है हेक्सागोनल Nut. ये जो Nut आपको दिखा रहा हूं इसका नाम है हेक्सागोन है, थर्टी डिग्री चेम्पर में है और हेक्सागोन है, इसलिए इस Nut का नाम है हेक्सागोनल Nut.
दोस्तों ये जो चेम्परिंग पोजीशन है, ये 30 डिग्री का चेम्परिंग होता है, इस हिसाब में दिख रहा है 30 डिग्री का चेम्परिंग होता है। कोई भी नाट है, ये जो नाट बोल्ट का हेड है, इसमें भी 30 डिग्री का चेम्परिंग होता है, हेक्सागन है, ठीक है, ये हेक्सागन है। नॉर्मल नाइन सबसे ज़्यादा industry में यूज होता है तो ये हेक्सागोनल नट। इसके बाद है हेवी हेक्सागोनल नट, ये है हेवी हेक्सागोनल नट। देखिए दोनों अंदर में बहुत ही डिफरेंस है। ये हेवी है, साइज अलग हो सकता है, ये थ्री फोर्थ का साइज का है, लेकिन इसमें हेवी है, इसका हाइट, लेंथ, विड्थ हर चीज में आपको अलग है। ये भी इंचिस वाला है, ये भी इंचिस वाला है। जब हेवी हेक्सागोनल नट होता है तो देखने में आपको ऐसा है। मैं एक एक चीज दिखाने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों, अच्छा से देख लीजिए। हेवी होगा तो उसका हाइट जो है वो ज़्यादा होता है, जब नॉर्मल होगा तो उसका हाइट कम होता है, ठीक है। नेक्स्ट जो दोस्तों आपके सामने है, जिसका नाम मेरा पास जो है कपलिंग नट। कपलिंग मतलब जब दोनों पार्ट से, मान लीजिए एक पार्ट से और एक पार्ट से, ये दोनों पार्ट्स को ज्वाइंट करने के लिए जो नट यूज किया जाता है, जिसका नाम है कपलिंग नट। ये राइट हैंड साइड, ये लेफ्ट हैंड साइड, ऐसा ही नॉर्मली थ्रेड्स होता है। और ये दोनों कनेक्टर जो बोल्ट है, ये दोनों बोल्ट को ज्वाइंट करने के पर्पज, जो भी आपका एप्लीकेशन होता है उसको ज्वाइंट करने के लिए ये लंबाई कम से कम पचास सौ मिलीमीटर का होता है, लंबाई ज़्यादा होता है। जब लंबाई ज़्यादा होता है और दोनों तरफ से अपोजिट थ्रेड्स होता है तो उसको कहलाता है, जैसा मैंने इन्हें बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ये है कपलिंग नट। कप दोनों को ज्वाइंट करने के पर्पज में यूज किया जाता है। जैसे ये बोल्ट है, कपलिंग बोल्ट है, इसमें अपोजिट थ्रेड है, देखिए एक राइट थ्रेड एक लेफ्ट थ्रेड, एक्सेल है साइकिल का, इसमें अपोजिट है। जब इसमें बीच में से काट दिया जाए और इसको दोनों को ज्वाइंट करने के लिए यूज किया जाए, उसी का नाम है coupling thread, coupling nut, jam nut. बहुत ही इंपॉर्टेंट, जहां रोटेटरी मोशन होता है, अपोजिट डायरेक्शन, सेम डायरेक्शन, ऐसा कोई मोटर घूमता है, एक बार क्लॉक एक बार anti clock, clock anti clock, उस जगह जाम नट लगाना बहुत जरूरी है। जाम नट मतलब जिसमें दो नट होता है, एक नट होता है उसमें थिकनेस कम होता है, होता तो हेक्सागन ही है, लेकिन उसमें थिकनेस नॉर्मल जो नट होता है, ये स्टैंडर्ड नट है, इसका थिकनेस कम होता है। जब थिकनेस कम होता है और डबल नट यूज किया जाता है, जैसे डबल नट है, डबल नट है, जब उसको कहता है जाम नट, दो नट का यूज होगा तो उसी का नाम है जाम नट। जरूर उसका थिकनेस नॉर्मल स्टैंडर्ड जो नट है उससे कम होता है, ये जाम नट। ये हमने आपको दिखाने की कोशिश किया, दो कलर में दो नट का यूज किया जाता है जाम नट। इसके बाद है स्क्वायर नट। स्क्वायर नट जहां उतना प्रेशर का काम नहीं होता है, जहां प्रेशर बहुत कम जरूरत पड़ता है, उस जगह यूज किया जाता है, जिसका नाम है स्क्वायर नट। इसका थ्रेड्स तो है लेकिन आउटर साइड जो है आपके सामने दिख रहा है वो है स्क्वायर। जब स्क्वायर शेप रहेगा उसी का नाम है स्क्वायर नट।
इसके बाद बता दे स्क्वायर Nut मैंने दिखाने की कोशिश किया। इसके बाद nylon inset lock nut, nylon व रबर व प्लास्टिक कोई भी होगा तो उससे कैसे दिखेगा आपको, देखिए ये एक्चुअल वॉशर का काम करता है। ये आपके सामने दिख रहा है रेड कलर का, मेरून कलर का एक वॉशर लगा हुआ है, इसी का नाम है nylon inset lock nut. ये लॉक कर देता है, कोई भी सब्सटेंस, पानी, कोई भी लिक्विड इसका अंदर नहीं जाएगा, अंदर नहीं जाएगा, Nut को खराब होने के बचा लेता है। ये लॉक करके रखता है पूरा जो थ्रेड्स है, उसका जो पीछ है, उसका जो डेप्थ है, उस डेप्थ को लॉक करके रखता है, इसलिए लाइलॉन लॉक Nut ये दोनों मेरे सामने है। देखिए इसमें ऊपर साइड में आपको दिख रहा है ये लाइलॉन लगा हुआ है, पीछे साइड में हेक्सागन है और सामने साइड से लाइलॉन होता है। ये ऑटोमोबाइल में सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, ऑटोमोबाइल सेक्शन में सबसे ज्यादा यूजफुल है जो nylon inset lock nut. Cap nut, cap nut दोस्तों देखने में ऐसा ही है, मान लीजिए एक कैप Nut है, इसका ऊपर का साइड जो है पूरा टोटली बंद रहता है। ये Nut ऐसा ही है, देखने में ऐसा ही। जब ये रेडियस माना कि मतलब ये आपका Nut हो गया, ये Nut हो गया, जब इसको ऊपर से पूरा बंद कर दिया जाता है, यहाँ तो आपका थ्रेड से ये आपका बोल्ट चले गया, ठीक है, ये ऊपर से बंद है, इसके आगे कभी भी बोल्ट बाहर नहीं जाएगा। तो ये जो है, ये जो शेप है, इसको कहता है कैप Nut. सेम ऐसा ही डिजाइन का है, लेकिन इसके ऊपर से पोर्टल बंद रहेगा आपका। इस ऊपर साइड से उसका जो बोल्ट है, बोल्ट का पता नहीं लगता है, उसका नाम है कैप Nut, ठीक है। कैप Nut आपको मैंने दिखाने की कोशिश किया। इसके बाद रिंग Nut, रिंग Nut बहुत ही सिंपल है, कोई भी बारीक सी थ्रेड से जिसका डायमीटर काफी बड़ा है, जहां स्पैनर आसानी से नहीं पहुंच पाता है। आपका साइकिल का पैडल देखा होगा दोस्तों, सबसे साधारण एग्जांपल मैं देख रहा हूं, साइकिल का पैडल के पास में जो लगा होता है दोनों तरफ से, जो बियरिंग को गार्ड करता है, उसी का नाम है रिंग Nut. साइकिल का पैडल है जिसके अंदर कप बियरिंग लगाता है, वो कप बियरिंग को लॉक करने के लिए आपको दिखेगा ऐसा ही, लेकिन इसका जो कटर है, ये जो कट है वो साइड से होता है। ये जैसा इसका टॉप से दिख रहा है दोस्तों, ये टॉप्स के जगह वो साइड से रहेगा। आपको ऐसा चीजल मार मार के इसको धीरे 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 टाइट किया जाता है तो वो लॉक हो जाता है। उसका नाम है रिंग Nut, जिसका एग्जाम्पल में बताया, साइकिल का जो पैडल होता है, पैडल के पास में दोनों तरफ से जो बियरिंग होता है उसको लॉक करने के यूज किया जाता है, जिसका नाम है ring nut. T nut, T nut दोस्तों एस टाइप से दिखेगा। ए, ये आपके सामने देखे, इसके अंदर एक थ्रेड्स होता है, टी Nut, ये टी Nut है, ये लॉक करता है। देखिए लॉक करता है, इसको धक्का मारते जाओगे, इसके अंदर से थ्रेड से, इसके अंदर से थ्रेड से इसको जैसा ही घुमाते जाएँगे वो लॉक कर देगा आपको पूरा ऑप्शन को, जिसका नाम है टी इसमें अंदर थ्रेड्स होता है जो मैंने आपको दिखा रहा हूँ, थ्रेड्स होता है। ये हमारा बोल्ट है, इसका इसका लॉक है। ये बोल्ट में मान लीजिए बोल्ट है, ये बोल्ट में ऐसा फिट होता है, इसका छोटा साइज का कुछ है, मान लीजिए ये है, ये फिट हो गया, that is a T nut, T nut ये फिट हो गया। देखिए थ्रेड्स भी हो गया, लॉक भी हो गया, इसके लिए इसका नाम है टी नट। इसके बाद है दोस्तों slotted, slotted nut, slotted nut. देखिए स्लॉटेड नट एग्जाम्पल, ये है स्लॉटेड नट, इसमें थ्रेड्स है, दिख रहा है आपके सामने, ठीक है। स्लॉटेड नट, स्लॉटेड नट ये सिर्फ लॉक करने का काम करता है। आपका काम पूरा हो गया तो ऊपर से एक पिन जाता है, जो पिन इसको लॉक करने का काम करके रखता है। ये लॉक, ये लॉक हो जाएगा तो आपको मूवमेंट टोटल बंद हो जाएगा। आप क्लॉकवाइज घुमाएं, एंटी क्लॉकवाइज घुमाएं तो आपका कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत प्रिसिशन वर्क में जहां रिप्लेस करना बहुत मुश्किल होता है कोई पार्ट्स को, उस जगह लॉक स्लॉटेड नट का यूज किया जाता है। इसके बाद होता है लर्निंग नट, जहां आपको ज्यादा प्रेशर का जरूरत नहीं है, जैसा ये लर्निंग नट है। देखिए थ्रेड्स दिख रहा है, पर ये लर्निंग है, ये लर्निंग है। जहां प्रेशर कम जरूरत है इसी जगह में लर्निंग नट का यूज करा जाता है। ये लर्निंग नट आपके सामने दिख रहा है, जहां प्रेशर कम लगता है उस जगह लर्निंग नट का यूज किया जाता है। इसके बाद है मुझे विंग नट। विंग नट मतलब आपको हाथ का प्रेशर से कोई काम करना है। ये आपका नट है और ये दोनों फ्रेंच लगा होता है, ये दोनों तो सब फ्रेंच है। इसके आगे होता है हमारा थ्रेड्स। कोई चीज को हाथ से टाइट करके रखना है, हाथ से, तो इस जगह फ्रेंच नट का मैं आपको, अ, फोटो में दिखाऊंगा, अवेलेबल तो हमारे पास नहीं है, मैं फोटो में जरूर दिखा दूंगा फ्रेंच नट कैसा है, कहाँ एप्लीकेशन कहाँ यूज होता है वो भी मैं दिखा रहा हूँ। देखो विंग नट देखने में ऐसा है। इसके बाद कैप्स्टन नट, कैप्स्टन नट आपको दोस्तों दिखेगा ऐसे जैसा मैंने दिखा रहा हूँ ऐसा ही, सिर्फ डिफरेंस है उसमें इस साइड पे जो फेस है इस फेस में होल होता है, अलग अलग होल होता है, अलग अलग होल होता है, और उसको एक पिन के थ्रू उसको खोलना लगाना होता है, उसमें लर्निंग नहीं होता है। ऐसा ही सिंपल एक रॉड होता है जिसके इनसाइड में थ्रेड्स होता है, और जब आपको कम प्रेशर में, कम प्रेशर में कोई काम करना होता है तब इस साइड में जब होल रहेगा, इस साइड में जब होल रहेगा उसके अंदर पिन डाल दिया जाता है और उसको ओपन क्लोज, ओपन क्लोज करने के लिए यूज किया जाता है, जिसका नाम है capstan nut, serrated nut. Serrated nut एक वॉशर, वॉशर बेस नट है, सेरेटेड नट ये है आपके सामने देख रहे हैं सेरेटेड बेस नट। इसमें नट भी है और वॉशर भी है, नट भी है वॉशर। जहां आपको ऐसा कोई कंडीशन आ गया वॉशर का प्रॉब्लम है, उस जगह ऑटोमोबाइल में, नॉर्मली ऑटोमोबाइल में जो चेसिस हेड होता है उस जगह इसका सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, जिसका नाम है सेरेटेड Nut. देखिए कैसे डिजाइन का बना होता है। वॉशर का काम कर रहा है, ग्रिपिंग, बहुत ही तेज ग्रिप का जरूरत है, कोई स्लिप ना मारे। ग्रिपिंग पर्पस के लिए इस टाइप का थ्रेड्स का Nut का जरूरत होता है। कुछ एग्जाम्पल पे था हमारे पास जो Nut, बोल्ट, इंचेस, मैट्रिक, साथ साथ सबसे यूजफुल है वो है Nut. Nut को कैसे क्लासिफिकाई, क्लासिफिकेशन करें, कैसे यूज होता है, उसका एक एक एग्जाम्पल आपको मैंने दिखाया। मेरा पास जितना अवेलेबल था उसको मैंने दिखाने की कोशिश किया। दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, अच्छा लगे जरूर कमेंट करके बताइए, लाइक करें, शेयर करें, दोस्तों से शेयर करें। इसका एग्जाम्पल एक एक एग्जाम्पल मैं और आपको दिखाऊंगा कि ये जो Nut है मैंने जो बताया हूँ वो कहाँ कहाँ यूज होता है, वो मैं वीडियो को एंड तक आपको पूरा क्लियर कर दूंगा। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। समझ में आए दोस्तों एक लाइक करिए, लाइक करने से मेरा मोटिवेशन बढ़ता है। ऐसा ही मैं रोज़ एक वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा। धन्यवाद, धन्यवाद।